नमस्कार, मेरा नाम है अमिताभ और स्वागत है आपका drishti pcs के इस कार्यक्रम स्पेशल करंट अपडेट में। जैसा कि आप जानते हैं कि इस साप्ताहिक कार्यक्रम में हम सप्ताह भर की करंट अफेयर्स की महत्वपूर्ण खबरों को, वस्तुनिष्ठ प्रश्न और उसकी व्याख्या को लेके आपके सामने आते हैं। पिछले सप्ताह कारणों की वजह से हम ये एपिसोड लेके आपके सामने नहीं आ सके, तो इस सप्ताह हमने कोशिश की है कि पिछले सप्ताह और इस सप्ताह दोनों के जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, करंट अफेयर के अद्यतन प्रश्न हैं, उनको बहुविकल्पीय प्रश्नों के माध्यम से आपके सामने लेकर हम उपस्थित हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सफर स्पेशल करंट अपडेट की श्रृंखला में। सबसे पहले प्रश्न की तरफ चलते हैं कि हाल ही में किस वन्य जीव अभयारण्य में भारतीय प्राणी सर्वेक्षण के शोधकर्ताओं की एक टीम ने सींग वाले मेढक की एक नई प्रजाति दर्ज की है। आपके सामने ऑप्शन है ईगल नेस्ट वन्यजीव अभयारण्य, सेसा ऑर्किड वन्यजीव अभयारण्य, टैली वैली वन्यजीव अभयारण्य या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही विकल्प है ऑप्शन सी टैली वैली वन्यजीव अभयारण्य। तो देखिए, एक सींग वाला मेढक है इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि ये दुर्लभ है। ये कहां पाया गया है? तो अरुणाचल प्रदेश में। भारतीय प्राणी सर्वेक्षण के शोधकर्ता थे, उन्होंने, उनकी जो टीम थी वो शोध कर रही थी, तो उन्होंने सींग वाले मेढक की एक नई प्रजाति को दर्ज किया है। कहां पर दर्ज किया है? तो अरुणाचल प्रदेश के टैली वैली वन्यजीव अभयारण्य में। तो दूसरा तथ्य यह भी याद रखेंगे कि अरुणाचल प्रदेश में टैली वैली वन्यजीव अभयारण्य है और इस प्रजाति का नाम जेनोफिस अपाटानी रखा गया है और ये एक विशेष जनजाति के नाम पर इसका नाम रखा गया है। मुख्य रूप से यह देश के पूर्वी हिमालय और भारत वर्मा जैव विविधता वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं। उस इस प्रजाति का नाम, जैसा कि मैंने आपको बताया, अपतानी जो जनजाति है उसी के नाम पर रखा गया है। टैली वैली वन्यजीव अभयारण्य की अगर बात करें तो भारत के अरुणाचल प्रदेश का वन्यजीव अभयारण्य है और इसी वन्यजीव अभयारण्य के बीच से कुछ नदियां भी निकलती हैं। पंगे, सिपू, कार्टिंग और सुबनसिरी जैसी नदियां इससे होकर बहती हैं। तो ये तथ्य आप याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि हाल ही में इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट EIU ने ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स जारी किया है, इसमें सर्वोत्तम पायदान पर कौन सा देश है? तो देखिए, ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स जारी किया जाता है, सबसे पहले कौन जारी करता है? तो प्रश्न में ही इसका उत्तर है कि इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट ने इसको जारी किया है। इसको भी आप याद रखेंगे। ये इस बात का द्योतक है, इस बात को बताता है कि जो इसमें सर्वोत्तम पायदान पर होगा वहां लोगों के रहने के लिए अच्छी कंडीशन पाई जाती है। तो इसमें सर्वोत्तम पायदान पर निम्नलिखित विकल्पों में से कौन है? Vienna Austria, Copenhagen Denmark, Zurich Switzerland, Melbourne Australia. तो इसका सही विकल्प है विकल्प ए। व्याख्या को देख लेते हैं। तो देखिए, इकोनॉमिस्ट इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट जो है EIU है, ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स इसने जारी किया और इस इंडेक्स के कुछ मानदंड होते हैं जिसके आधार पर ये इनके जो रैंक होती है उसको तय किया जाता है। वो क्या होता है? वो इसमें शिक्षा को देखा जाएगा, स्वास्थ्य देखा जाएगा, संस्कृति, पर्यावरण स्थिरता, बुनियादी ढांचा, ये सब चीजें, ये दुनिया भर के जो शहर हैं उसमें इन चीजों के बारे में वहां की क्या कंडीशन है, क्या स्थिति है, उसके आधार पर मूल्यांकन किया जाएगा। एक बार फिर से ऑस्ट्रिया का जो वियना है वो दुनिया में रहने के लिए सबसे अच्छी जगह बताया गया है और इसमें पांच सर्वोत्तम जगहों को आप इस लिस्ट में देख सकते हैं। ऑस्ट्रिया का जो वियना है वो पहले पायदान पे है, कोपेनहेगन डेनमार्क का दूसरे, ज्यूरिख स्विट्जरलैंड का तीसरे, मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया का आप देख सकते हैं चौथे और पांचवें पे कैलबरी कनाडा जो है और जिनेवा, इसके साथ संयुक्त रूप से ऑस्ट्रेलिया का मेलबर्न और कैलबरी कनाडा का पांचवें पर संयुक्त रूप से है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किशोर ओरान नोल्सन, ये एक व्यक्ति हैं, इन्होंने मिर्गी के दौरे को कम करने के लिए, रोकने के लिए ब्रेन इम्प्लांट करवाया है और ऐसा करवाने वाले ये दुनिया के पहले व्यक्ति हो गए हैं। तो इस लिहाज से ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, दुनिया के पहले व्यक्ति हैं इस लिहाज से। अब ये किस देश से इनका संबंध है? तो आपके सामने ऑप्शन है फ्रांस, अमेरिका, ब्रिटेन या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ब्रेन इम्प्लांट कराने वाले दुनिया के पहले व्यक्ति बन गए हैं। ये ब्रिटेन से संबंधित है, किस चीज से संबंधित है, कौन सा रोग इनको होता था? तो मिर्गी का दौरा पड़ता था, उसको रोकने के लिए ब्रेन इम्प्लांट इन्होंने करवाया है। तो देखिए ये ब्रिटेन किशोर जो है ओरान नोल्सन इनका नाम है और ये ब्रिटेन से संबंधित है, इन्होंने ब्रेन इम्प्लांट करवाया है। और इसमें क्या है, एक विशेष तकनीकी, एक विशेष तकनीकी जो है वो क्या है उसका नाम, तो डीबीएस अर्थात डीप ब्रेन स्टिमुलेशन डिवाइस इनके ब्रेन में इसको इम्प्लांट किया गया है। और इसके माध्यम से क्या होगा, वो विद्युत आवेग जो है कुछ उत्पन्न करेगी और उसमें मस्तिष्क की जो भी विकृतियां हैं उसको वो ठीक करने का काम करेगी। एक छोटी सी डिवाइस है, इसको स्क्रू के माध्यम से मस्तिष्क में कस दिया जाएगा ताकि वो एक जगह स्थिर रहे। ये तीन दशमलव पांच सेंटीमीटर वर्गाकार पॉइंट सिक्स सेमी मोटाई होगी इसका, और इस उपकरण को शल्य क्रिया अर्थात ऑपरेशन करके मस्तिष्क में प्रत्यारोपित कर दिया जाएगा और स्क्रू की मदद से इसको स्थिर कर दिया जाएगा। अब इसमें जो ब्रेन स्टिमुलेशन है, डीप ब्रेन स्टिमुलेशन है, डीबीएस है, ये हम कह सकते हैं कि एक वैकल्पिक शल्य क्रिया की प्रक्रिया, अर्थात उस, उसके लिए ऑपरेशन की जरूरत नहीं होगी। ये डिवाइस लगा देंगे तो फिर वो अपना मस्तिष्क ठीक ढंग से काम करेगा। इसमें क्या होगा, इलेक्ट्रोड को मस्तिष्क के कुछ क्षेत्रों में ट्रांसप्लांट कर दिया जाता है, जिससे जो विद्युत आवेग है वो ये उत्पन्न करेगा और उस विद्युत आवेग से क्या होगा कि जो इलेक्ट्रोड है वो मस्तिष्क की जो असामान्य गतिविधियां हैं उसको कंट्रोल करेंगे। तो ये कहाँ के हैं, ब्रिटेन के हैं, इस तथ्य को आप याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस भारतीय बैंक और आसियान देशों ने तत्काल सीमा पार खुदरा भुगतान की सुविधा के लिए एक मंच बनाने का निर्णय लिया है? State Bank of India, NABARD, Union Bank या इनमें से कोई नहीं? तो आपका सही विकल्प है इनमें से कोई नहीं। वस्तुतः इसका सही जवाब है आरबीआई। तो देखिए भारतीय रिजर्व बैंक और आसियान, इन दोनों ने तत्काल सीमा पार भुगतान की सुविधा के लिए एक मंच बनाने का निर्णय लिया है और ये मंच जो बनाया जाएगा इस किस प्रोजेक्ट के अंतर्गत आएगा, तो ये भी सवाल ध्यान रखेंगे। तो प्रोजेक्ट नेक्सस के अंतर्गत ये कार्य करेगा, जिसमें भारतीय रिजर्व बैंक प्रोजेक्ट नेक्सस में शामिल हो गया है और ये एक बहुपक्षीय अंतर्राष्ट्रीय पहल है। प्रोजेक्ट नेक्सस क्या है? एक बहुपक्षीय अंतर्राष्ट्रीय पहल है। इस परियोजना में जो bank for international settlement BIS जो है, इसके इनोवेशन हब द्वारा ये संचालित किया जा रहा है। और इसका उद्देश्य क्या है? तो विभिन्न जो देश हैं उन देशों के बीच में तीव्र सीमा पार खुदरा भुगतान को सक्षम बनाना है। और इसमें चार आसियान देश, जिसमें आप देख सकते हैं मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर और थाईलैंड, इसके फास्ट पेमेंट सिस्टम को भारत के साथ जोड़ा जा रहा है, अर्थात भारत भी अब इसमें शामिल हो जाएगा। अगला है, हाल ही में रक्षा मंत्रालय ने डीआरडीओ को किस प्रोजेक्ट के अंतर्गत एक स्वदेशी पारंपरिक पनडुब्बी के डिजाइन और विकास पर प्रारंभिक अध्ययन करने की अनुमति दे दी?
प्रोजेक्ट 70, प्रोजेक्ट 75, प्रोजेक्ट 76 या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है प्रोजेक्ट 76। तो देखिए डीआरडीओ का जो प्रोजेक्ट 76 है, इसके तहत जो भारतीय नौसेना है वो युद्धपोत डिजाइन ब्यूरो द्वारा देश की पहली स्वदेशी पारंपरिक पनडुब्बी के डिजाइन और विकास पर काम कर रही है। और ये क्या करेगी, ये पनडुब्बी बनाएगी, इसमें बी बारह डीजल इलेक्ट्रिक पनडुब्बियां बनाने का इनका टारगेट है, इनका लक्ष्य है। अब ये पनडुब्बियां क्या करेंगी, जो सिंधु घोष श्रृंखला है उसकी सबमरीन को ये स्थानांतरित करेंगी, उसका जगह लेंगी। और ये सबमरीन किससे लैस होंगी, तो एआईपी अर्थात एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन मॉड्यूल से ये लैस होंगी। और ये उपक्रम भारत की जो पनडुब्बी निर्माण है उसमें भारत को सशक्त बनाएगा और इसकी क्षमता बढ़ेगी, जिससे कि विदेशी निर्माताओं पर जो भारत की निर्भरता है उस निर्भरता को कम किया जा सकता है। इसलिए एक महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट है प्रोजेक्ट 76, याद रखिएगा, पनडुब्बियों से इसका संबंध है। हालिया खबरों के मुताबिक खगोल शास्त्री कब तक टी कोरोना बोरियालिस नोवा विस्फोट की उम्मीद कर रहे हैं? तो ये तिथि दी गई है सितंबर 2026, सितंबर 2025, 2024 या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही विकल्प है सी आपका सितंबर 2024। क्या है ये? तो टी कोरोना कोरोना बोरियालिस नोवा जो एक विस्फोट है, बेसिकली दो तारे जब एक दूसरे के समीप आते हैं तो उसमें एक नाटकीय रूप से विस्फोट होता है और काफी प्रकाश उत्पन्न होता है। तो हालिया खबरों के मुताबिक जो खगोल शास्त्री हैं वो बता रहे हैं कि सितंबर 2024 तक टी कोरोना बोरियालिस नोवा विस्फोट की घटना की उम्मीद की जा रही है। अब इसमें यह विस्फोट कहाँ होगा, तो हमारी पृथ्वी से 3000 प्रकाश वर्ष की दूरी पर घटित होगा और इससे रात्रि में आकाश जो है क्या कैसा हो जाएगा, तो प्रकाशित हो जाएगा। नोवा विस्फोट क्या होता है, तो एक खगोलीय घटना होती है। इसमें एक तारा जब कि पास के किसी दूसरे तारे के संपर्क में आता है तो उसमें विस्फोट होता है और ये दिखाई देती है, ये प्रकाश उत्पन्न होता है। खगोलविद टी कोरोना बोरियालिस को ब्लेज स्टार या टीसीआरबी भी कहते हैं, तो ये भी आप याद रखेंगे। ब्लेज स्टार या टीसीआरबी का संबंध किससे है, तो आप इस विस्फोट से संबंधित है। कोरोना बोरियालिस को इससे संबंधित किया जाता है। हाल ही में भारतीय क्रिकेट टीम आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप जीतने के बाद हरिकेन बेरिल के कारण बारबाडोस में फंस गई थी। अब यह किस श्रेणी का तूफान था, बेरिल की बात की जा रही है, तो यह भी आप याद रखेंगे कि इस जगह पर यह तूफान आया था, क्योंकि भारतीय क्रिकेट टीम वहां फंसी थी, तो इसलिए भी थोड़ा सा इंपॉर्टेंस है। तो ध्यान रखिएगा श्रेणी चार का तूफान था, इसके बारे में आप व्याख्या पक्ष को देखें, बी ऑप्शन आपका सही है। ये एक प्रारंभिक तूफान था श्रेणी चार का, जिसमें कम से कम 130 मील प्रति घंटे की गति से हवाएं चलती हैं और इस वर्ष अटलांटिक तूफान के मौसम की शुरुआत का ये प्रतीक है। बेरिल की अगर बात करें तो इससे पहले सितंबर 2004 में हम देखेंगे जो आया था तो हरिकेन इवान, उसके बाद विंडवार्ड द्वीप पर, इस द्वीप समूह पर प्रभाव डालने वाला ये सबसे शक्तिशाली हरिकेन है, इसलिए भी ये महत्वपूर्ण है। विंडवार्ड अगर द्वीप समूह की बात करें तो लेसर एंटिलीज के दक्षिणी भाग से होकर गुजरा और ये वेस्ट इंडीज का हिस्सा है, जिसमें कि बारबाडोस, ग्रेनेडा और त्रिनिदाद टोबैगो इसमें शामिल है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में सेरा और ब्लू ओरिजिन, याद रखेंगे सेरा और ब्लू ओरिजिन ने मानव अंतरिक्ष उड़ान कार्यक्रम के लिए भारत को साझेदार देश घोषित किया है। यह किस देश से संबंधित है? तो देखिए, पहले तो ये याद रखिए कि सेरा और ब्लू ओरिजिन ये दोनों किससे क्या कर रहे हैं? तो मानव अंतरिक्ष उड़ान कार्यक्रम जो है ये शुरू कर रहे हैं। तो इस मानव अंतरिक्ष उड़ान कार्यक्रम से भारत भी संबंध हो रहा है। अब इन दोनों कंपनियों का किससे संबंध है, किस देश से संबंध है? तो इसका सही ऑप्शन विकल्प ए है, अमेरिका से संबंधित है। व्याख्या देखते हैं तो ऑप्शन ए सही है। सेरा जो है इसकी स्थापना अंतरिक्ष अन्वेषण और अनुसंधान में भाग लेने का अवसर देने के लिए की गई थी। ब्लू ओरिजिन भी इसी से संबंधित है। इसमें क्या होता है, जो पुनः उपयोग करने के लिए जो पुनः प्रक्षेपण यान होते हैं, अर्थात पहले जो प्रक्षेपण यान भेजे जाते थे वो जाते थे, एक बार यूज होते थे, दोबारा इस्तेमाल उनका नहीं हो पाता था। अब क्या है, जो पुनः प्रयोज्य योग्य प्रक्षेपण यान जो बनाए जा रहे हैं उसको अंतरिक्ष में सुरक्षित कम लागत वाले सिस्टम विकसित करके भेजने का काम ये कंपनी ब्लू ओरिजिन करती है। अब हाल ही में सेरा और ब्लू ओरिजिन ने मानव अंतरिक्ष उड़ान कार्यक्रम शुरू किया है, जिसमें कि भारत को भी इसने साझेदार बनाया है, जिसकी वजह से ये चर्चा में बना हुआ है। अगला है कि हाल ही में भारत द्वारा विकसित सेबेक्स टू क्या है? तो सेबेक्स टू एक अंतरिक्ष यान है, सुपर कंप्यूटर है, एक विस्फोटक है, या इनमें से कोई नहीं है। तो देखिए, प्रश्न महत्वपूर्ण इसलिए भी है क्योंकि ये भारत द्वारा विकसित किया गया है और सेबेक्स टू क्या है, तो ये एक विस्फोटक है। इसका विकल्प सी सही होगा। व्याख्या देख लेते हैं तो देखिए, एक नया विस्फोटक भारत ने डेवलप किया है और इसका नाम क्या है, तो इसका नाम है सेबेक्स टू, जो कि टीएनटी से अर्थात ट्राई नाइट्रो जो टॉलुइन है, ये भी एक प्रकार का विस्फोटक होता है, ये इससे भी दो दशमलव एक गुना अधिक घातक है और नौसेना द्वारा प्रमाणित ये शक्तिशाली विस्फोटक आधुनिक युद्ध परिदृश्यों में, चाहे वो सेफ्टी हो, सुरक्षा हो या दक्षता को बढ़ाने में सेना की सहायता करेगा, इसलिए इसका इंपॉर्टेंस और बढ़ जाता है। ये गैर परमाणु विस्फोटक है, ये भी याद रखेंगे, और इसका उपयोग तोपखाने के गोले और वारहेड्स में किया जा सकता है। और मेक इन इंडिया पहल के तहत ये विकसित किया गया है, तो मेक इन इंडिया पहल के अंतर्गत इसका डेवलपमेंट हुआ, ये भी याद रखेंगे। और इसका निर्माण सोलर इंडस्ट्रीज की सहायक कंपनी इकोनॉमिक्स एक्सप्लोसिव्स लिमिटेड अर्थात ईईएल के द्वारा किया गया है इस विस्फोटक का विकास, तो इस तथ्य को भी आप ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राजनेता ने संसद में अभय मुद्रा शब्द का इस्तेमाल किया जिसकी वजह से यह चर्चा में आया? अभय मुद्रा का उल्लेख कई जगहों पर मिलता है, हिंदू धर्म में भी मिलता है, सिख में मिलता है, बौद्ध में मिलता है, तो इसकी चर्चा भी हुई। किसने किया चर्चा? नरेंद्र मोदी, एस जयशंकर, राहुल गांधी, अखिलेश यादव। तो विकल्प सी राहुल गांधी ने इसकी चर्चा की। अभय मुद्रा एक विशेष प्रकार की मुद्रा होती है। राहुल गांधी ने संसद में इस शब्द का इस्तेमाल किया। इसमें अभय मुद्रा में खुली हथेली का प्रदर्शन होता है और आमतौर पर इसे आश्वासन और भय से मुक्ति के रूप में समझा जाता है। उल्लेख तो इसका कई जगह मिलता है, बौद्ध धर्म में भी आपको देखने को मिलता है, हिंदू धर्म में भी मिलता है, गुरु नानक जी के द्वारा, ईसा मसीह के द्वारा, इस्लाम के द्वारा, जैन धर्म में भी। लेकिन इसका संबंध अगर आपसे पूछा जाएगा किस धर्म से है, तो संबंध आप याद रखेंगे, इसका संबंध बौद्ध धर्म से है।
क्योंकि बौद्ध परंपरा में जो अभय मुद्रा है वो बुद्ध द्वारा जब ज्ञान प्राप्ति की गई थी तो ज्ञान प्राप्ति के बाद उनसे जुड़ी हुई है, जो कि ज्ञान प्राप्ति से उनको जो सुरक्षा, शांति और करुणा की भावना उनके अंदर आई, उस भावना को ये दर्शाती है ये मुद्रा। याद रखेंगे, इसका संबंध बौद्ध धर्म से है, राहुल गांधी जी के द्वारा इसकी चर्चा की गई। हाल ही में खगोलविदों द्वारा लो फ्रीक्वेंसी एरे अर्थात लोफर का उपयोग करके एक नई रेडियो आकाशगंगा की खोज की गई है, इसका नाम आपको बताना है। तो इसमें आपको चार विकल्प दिए गए हैं, इसमें से सही विकल्प कौन सा है? तो आप ध्यान रखेंगे विकल्प ए सही है। कई बार ऐसा भी हो सकता है कि सीधे आपके सामने ये चीज लिखी जाए और पूछा जाए कि ये क्या है, तो आप ध्यान रखेंगे ये रेडियो आकाशगंगा है, J zero zero one one plus three two one seven, ये क्या है? आकाशगंगा है। कैसी आकाशगंगा? रेडियो आकाशगंगा। तो हाल ही में जो खगोलविद हैं वो लो फ्रीक्वेंसी एरे का उपयोग किए हैं और एक नई रेडियो आकाशगंगा की खोज की है, जिसका नाम आपको ये याद रखना है। रेडियो आकाशगंगा क्या होती है? तो ये एक विशिष्ट प्रकार की सक्रिय आकाशगंगा होती है और ये जो दृश्य तरंग दैर्ध्य है उसकी अपेक्षा रेडियो तरंग दैर्ध्य पर अधिक प्रकाश को उत्सर्जित करती है, इसलिए इसको रेडियो आकाशगंगा कहा जाता है। हाल ही में आरएसएस के प्रमुख मोहन भागवत ने वो एक पुस्तक का विमोचन किया, मेरे पापा परमवीर। अब यह पुस्तक किस व्यक्ति से संबंधित है? ऑप्शन है कैप्टन मनोज पांडे, मेजर सोमनाथ शर्मा, नायक यदुनाथ सिंह या वीर अब्दुल हमीद। तो इसका सही विकल्प है ऑप्शन डी वीर अब्दुल हमीद। इनको परमवीर चक्र मिला था। ये उत्तर प्रदेश के गाजीपुर जिले के धामूपुर गांव में इनका जन्म हुआ था और पाकिस्तान से जब युद्ध हो रहा था तो सितंबर 1965 में इस युद्ध में इन्होंने पाकिस्तान के जो पैटन टैंक थे उसमें से चार पैटन टैंकों में से तीन को नष्ट कर दिया था और एक को निष्क्रिय कर दिया था। इस वजह से इनको जो है परमवीर चक्र भी प्रदान किया गया था। अब इन्होंने, जिनका कि संबंध भारतीय सेना की चौथी ग्रेनेडियर्स रेजिमेंट्स में हवलदार के पद के रूप में ये सेवारत थे, भारतीय सेना से संबंधित थे। अब इन इन पर ही एक पुस्तक लिखी गई है, उस पुस्तक मेरे पापा परमवीर और एक अन्य पुस्तक भारत का मुसलमान, इन दोनों का विमोचन किया गया है आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत जी के द्वारा। तो याद रखेंगे। और ये कहाँ के थे? तो गाजीपुर के धामूपुर गांव में इनका जन्म हुआ था। एक जुलाई 1933 को इनका जन्म हुआ था। ये तथ्य आप ध्यान रखेंगे। अगला है प्रश्न कि हाल ही में किस एक्सोप्लैनेट के वायुमंडल में हाइड्रोजन सल्फाइड की उपस्थिति का पता लगाया गया है? आपके सामने विकल्प है S D two zero nine four five eight B, S D one eight nine seven three three B या Kepler twenty two B, W A S P twelve B. तो इसका सही विकल्प क्या है? तो इसका सही विकल्प है विकल्प बी। याद रखिएगा, आपका सही विकल्प है विकल्प B, H D one eight nine seven three three B. व्याख्या पक्ष को देखते हैं देखते हैं तो शोधकर्ताओं ने बृहस्पति जैसे ही एक एक्सोप्लैनेट को, जिसका कि ये नाम है, इस नाम को आप याद रखेंगे, ये क्या है? तो ये बृहस्पति के जैसा एक एक्सोप्लैनेट है और ध्यान रखेंगे इसको हॉट जुपिटर भी कहा जाता है। इस यहाँ पर वायुमंडल में हाइड्रोजन सल्फाइड जैसी गैस की उपस्थिति का पता लगाया गया है, जो कि एक महत्वपूर्ण खोज है। आप जानते हैं कि हाइड्रोजन सल्फाइड जो होती है वो सड़े हुए अंडों की तीखी गंध वाली गैस होती है और एक रासायनिक यौगिक होता है।
जेम्स वेब टेलीस्कोप का उपयोग किया गया यहाँ पर और इस ग्रह में, इस वायुमंडल में इस रसायन का पता लगाया गया। 2005 में इस ग्रह की खोज की गई थी और यह ग्रह जो है काफी गर्म गैस वाला एक विशालकाय ग्रह है जो कि बृहस्पति से भी बड़ा है और बृहस्पति से ये चौसठ प्रकाश वर्ष की दूर पर, दूरी पर स्थित है। मिल्की वे आकाशगंगा के भीतर ही वुल पैकुला तारामंडल है, उसी में इसकी स्थिति है। इसको हॉट जुपिटर भी कहा जाता है, आप ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है, हाल ही में नासा ने सौर रेडियो तरंगों की उत्पत्ति की जांच करने के लिए किस महत्वपूर्ण मिशन को शुरू किया है? मिशन आपके सामने ऑप्शन है solar radio mission, SRM, CubeSat radio interferometry experiment, सौर रेडियो इंटरफेरोमेट्री मिशन या क्यूबेट सोलर रेडियो मिशन। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो सही उत्तर को देखते हैं। इसका सही विकल्प है विकल्प बी। विकल्प बी आपका क्या है? क्यूबसेट रेडियो इंटरफेरोमीटर एक्सपेरिमेंट अर्थात क्योर। देखिए, हाल ही में नासा ने सौर रेडियो तरंगों की उत्पत्ति की जांच करने के लिए एक महत्वपूर्ण मिशन शुरू किया। उसका नाम क्या है? तो नाम है क्यूबसेट रेडियो इंटरफेरोमेट्री एक्सपेरिमेंट, अर्थात इसको आप याद रखेंगे। और इस मिशन को 9 जुलाई 2024 को फ्रेंच गुयाना से ईएसए एरियन 6 रॉकेट के जरिए लॉन्च किया गया। तो इन तथ्यों को भी ध्यान रखेंगे। और नासा की क्यूबसेट लॉन्च इनिशिएटिव जो मिशन है उसी का ये एक पार्ट है, एक हिस्सा है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन हाल ही में पेरू में खोजे गए चीमू सभ्यता, तो ध्यान रखेंगे ये नई सभ्यता कहाँ खोजी गई है? पेरू में खोजी गई है। तो पेरू में खोजी गई चीमू सभ्यता के अवशेषों से संबंधित नहीं है। पहला है, इस खोज में 11 व्यक्तियों के अवशेषों के साथ हार, झुमके और कंगन पाए गए हैं। इस खोज में पाई गई वस्तुएं लगभग 800 साल पुरानी होने का अनुमान है। यह खोज पेरू के शहर दूजिलो के उत्तर में स्थित चीमू साम्राज्य की राजधानी चान चान में की गई है। चान चान को उसके पत्थर की वास्तुकला के लिए जाना जाता है। तो इसमें से कौन सा संबंधित नहीं है? तो देखिए इसमें से डी जो है आपका संबंधित नहीं है। वस्तुतः यहाँ पत्थर की जो वास्तुकला के लिए जाना नहीं जाता है। अगर देखेंगे तो ये मिट्टी ईंट वास्तुकला के लिए जाना जाता है, जो कभी दुनिया के सबसे बड़े एडोब शहरों में से एक थी। बाकी कथन आपके सही है, इसलिए विकल्प इसका डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, विश्व जनसंख्या दिवस 2024, इसकी थीम क्या है? विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। अब विश्व जनसंख्या दिवस 2024 का जो मनाया गया उसकी थीम क्या थी? क्योंकि हर बार की कोई ना कोई थीम होती है। परिवार नियोजन का महत्व, तो सतत विकास, सभी के लिए शिक्षा, किसी को पीछे न छोड़े, सभी की गिनती करें। तो इसका सही विकल्प है विकल्प डी, किसी को पीछे न छोड़ें, सभी की गिनती करें। देखिए आप सभी जानते हैं कि पहली बार 1989 में, उन्नीस सौ नवासी में विश्व जनसंख्या दिवस मनाया गया था और 11 जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी को दुनिया की जब आबादी 5 बिलियन हो गई थी, 5 बिलियन तक पहुंच गई थी, तो उसी से प्रेरणा लेके उन्नीस सौ नवासी से इसको मनाया जाता है। अब ये विश्व जनसंख्या दिवस जो 24 की थीम आपसे पूछा जा रहा है, तो इसकी थीम है किसी को पीछे न छोड़ें, सभी की गिनती करें। और ये हर साल 11 जुलाई को वैश्विक जनसंख्या मुद्दों और समाज और उनके प्रभाव के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। ये दिन क्या होता है? तो प्रजनन स्वास्थ्य, परिवार नियोजन, लैंगिक समानता, सतत विकास जैसी जो चिंताएं हैं उनको संबोधित किया जाता है, उनके महत्व पर प्रकाश डाला जाता है इस जनसंख्या दिवस को सेलिब्रेट करने के साथ साथ। तो इसकी थीम आप याद रखें, किसी को पीछे ना छोड़ें, सभी की गिनती करें। और इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो संयुक्त राष्ट्र के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी, ये याद रखेंगे। अगला है कोलंबो सुरक्षा सम्मेलन सीएससी के पांचवें सदस्य राज्य के रूप में हाल ही में कौन सा देश शामिल हुआ? मॉरिशस, सेशेल्स, बांग्लादेश या मालदीव? इसका सही विकल्प है विकल्प सी बांग्लादेश। व्याख्या पक्ष को देख लेते हैं। तो देखिए, बांग्लादेश को आधिकारिक तौर पर कोलंबो सुरक्षा सम्मेलन जो है सीएससी है, उसके पांचवें सदस्य राज्य के रूप में शामिल कर लिया गया है। और इसकी घोषणा मॉरिशस द्वारा वर्चुअली आयोजित आठवीं उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार स्तर की बैठक हो रही थी, उस बैठक के दौरान की गई। इसका गठन कब हुआ था कोलंबो सुरक्षा सम्मेलन का? तो 2011 में गठन हुआ था। समुद्री सुरक्षा समूह के रूप में ये कार्य करता है, अर्थात समुद्री जो सुरक्षा है वो इसका उद्देश्य है, उसी के लिए कार्य करता है। और संस्थापक सदस्य देश में अगर देखेंगे तो भारत, श्रीलंका और मालदीव। स्थायी सचिवालय कहाँ है? कोलंबो में है। और मार्च 2022 में माले में समूह की पांचवी बैठक में मॉरिशस को चौथे सदस्य के रूप में शामिल किया गया था। सेशेल्स क्या है? तो सेशेल्स इसका पर्यवेक्षक राज्य है और पांचवें सदस्य के रूप में किसको शामिल किया गया है? तो पांचवें सदस्य के रूप में बांग्लादेश को शामिल किया गया है और इस प्रकार इसके सदस्यों की संख्या पांच हो गई है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में यूनेस्को द्वारा कितने नए बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किए गए हैं? तो यूनेस्को ने हाल ही में बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया और इनकी संख्या 11 है। तो विकल्प सी इसका सही है, याद रखेंगे। और जो 11 बायोस्फीयर रिजर्व हैं वो उनके नाम यहाँ पर हैं, इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। और जो नए बायोस्फीयर रिजर्व का कुल क्षेत्र कितना हो गया? सैंतीस हजार चार सौ वर्ग किलोमीटर है। अब इस प्रकार आप देखेंगे तो विश्व के जो नेटवर्क है उसमें 136 देशों में कुल सात सौ उनसठ साइटें अब हो चुकी हैं बायोस्फीयर रिजर्व के रूप में विश्व नेटवर्क में। अब ये इनकी संख्या है, आप याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि बीबीएनजे समझौते का मुख्य उद्देश्य क्या है? जलवायु परिवर्तन का समाधान, उच्च समुद्र में समुद्री जैव विविधता का दीर्घकालिक संरक्षण, वायु प्रदूषण को कम करना, प्लास्टिक कचरे को कम करना। तो सही इसका उत्तर है विकल्प बीस, उच्च समुद्र में समुद्री जैव विविधता का दीर्घकालिक संरक्षण। तो देखिए बीबीएनजे जो समझौता है, जिसको हाई सीज संधि या उच्च सागर संधि भी कहा जाता है, ये संयुक्त राष्ट्र समुद्री कानून सम्मेलन के तहत होता है। एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है ये, उसके तहत एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है। और इसका कार्यान्वयन अगर भारत में देखें तो पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के द्वारा किया जाएगा। और इस पर मार्च 2023 में सहमति हुई थी और यह सितंबर 2023 से शुरू होने वाले दो साल के हस्ताक्षर के लिए खुला है। इसका उद्देश्य क्या है? तो उद्देश्य है कि उच्च समुद्र में समुद्री जैव विविधता के दीर्घकालिक संरक्षण पर जो बढ़ती चिंताएं हैं उन चिंताओं को किस प्रकार दूर किया जाए, ये इसका उद्देश्य है।
अगला प्रश्न है कि उत्तरी अटलांटिक संधि नाटो की पचहत्तरवीं वर्षगांठ अभी मनाई गई, इसके अवसर पर वाशिंगटन में ये आयोजित हुई थी और वाशिंगटन में जब आयोजित हुई तो ऐतिहासिक शिखर सम्मेलन में कितने देशों के प्रतिनिधि शामिल हुए? आपके सामने विकल्प है 25, 30, 38 या 40, तो इसका सही विकल्प है 38। तो ध्यान रखिएगा इसकी पचहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई गई है, इसलिए नाटो जो है इंपॉर्टेंट हो जाता है। कहां पर मनाई गई? तो वाशिंगटन में एक शिखर बैठक आयोजित की गई और इसमें 38 देशों के जो प्रतिनिधि हैं वो इसमें एकत्र होते हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कि जो नाटो है वो अप्रैल उन्नीस सौ उनचास की उत्तरी अटलांटिक संधि, जिसे वाशिंगटन संधि भी कहा जाता है, इसके द्वारा संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा और कई पश्चिमी यूरोपीय देशों द्वारा सोवियत संघ के खिलाफ एक सैन्य संगठन के रूप में सामूहिक सुरक्षा प्रदान करने के लिए स्थापित किया गया था। तो याद रखेंगे आप। अगला है कि हाल ही में किस द्वीप पर वैज्ञानिकों द्वारा दुनिया की सबसे पुरानी गुफा पेंटिंग की खोज की गई है? वो द्वीप आपके सामने जावा, सुमात्रा, सुलावेसी या बाली। तो इसका सही विकल्प है ऑप्शन सी सुलावेसी। व्याख्या पक्ष को देख लेते हैं। तो देखिए हालिया खबरों के मुताबिक आप देखेंगे वैज्ञानिकों द्वारा इंडोनेशिया का जो सुलावेसी द्वीप है यहीं पर दुनिया की सबसे पुरानी गुफा पेंटिंग की खोज की गई है और ये कलाकृति लेयांग करमपुआंग नामक एक चूना पत्थर की गुफा की छत पर बनी हुई है। इसमें तीन मानव जैसी आकृतियां हैं, एक जंगली सुअर के साथ बातचीत करते हुए उसको दर्शाया गया है और वैज्ञानिकों के अनुसार ये जो पेंटिंग है विश्वसनीय रूप से ज्ञात दुनिया की सबसे पुरानी गुफा चित्रकला है, जो कि कम से कम इक्यावन हजार दो सौ साल पुरानी है। तो ये अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे सुलावेसी। अंत में हमारी परिपाटी अभ्यास प्रश्न की होती है, तो एक अभ्यास प्रश्न आपके लिए है। हम उम्मीद करते हैं कि इसका आप सही और सटीक जवाब जरूर देंगे। तो आज का अभ्यास प्रश्न आपके लिए है कि J zero zero one one plus three two one seven क्या है? आपके सामने विकल्प हैं एक क्षुद्र ग्रह, मंगल पर्वत का एक बिंदु, आकाशगंगा या इनमें से कोई नहीं। उम्मीद है आप सही और सटीक जवाब जरूर देंगे। मिलते हैं अगले सप्ताह कुछ नए प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए लड़ते रहे, अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते रहें।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।